आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so today our question is which of the following sentences or statements give reason for your answer? All real numbers are complex numbers. ठीक है, ये जो सेंटेंस है हमें बताना है कि ये स्टेटमेंट होगा या नहीं, और हमें पता है कि MATHEMATICAL REASONING में कौन से सेंटेंसेस स्टेटमेंट्स कहलाते हैं। ऐसे सेंटेंस जो आइदर ट्रू हो या फिर वो फॉल्स हो, ऐसे सेंटेंसेस हमारे स्टेटमेंट्स कहलाते हैं। ठीक है, जिन्हें पढ़कर हमें ये पता चले कि ये स्टेटमेंट ट्रू है तो वो स्टेटमेंट, जिन्हें पढ़कर हमें ये पता चले कि वो सेंटेंस ट्रू है तो वो जो सेंटेंस होंगे वो स्टेटमेंट होंगे, अगर वो फॉल्स है तो भी वो स्टेटमेंट्स होंगे। ठीक है, पर अगर वो बोथ ट्रू और फॉल्स है, may be true may be false है, तो ऐसे सेंटेंसेस हमारे स्टेटमेंट नहीं होते हैं। अब हमसे कह रहा है कि ऑल रियल नंबर और complex नंबर, तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं ना कि all real number, because complex number किस फॉर्म में होता है, ए प्लस आई बी के फॉर्म पे होता है, राइट। और ए और बी कहाँ बिलोंग करते हैं, रियल नंबर पे बिलोंग करते हैं, राइट। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि all real numbers can be written in the form of, in the form of a plus I into zero, ठीक है, where a belongs to real number and zero is also belongs to real number, right. तो ये हो गया, तो ये कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई complex नंबर की, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ऑल रियल नंबर क्या is a complex number. So all real number, all real number are complex numbers. ठीक है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि all real numbers are complex number. तो ये जो सेंटेंस है वो ऑलवेज ट्रू होगा, hence it is always always true, right. अगर ये ऑलवेज ट्रू है तो ये जो सेंटेंस है क्या होगा, हमारा स्टेटमेंट होगा, राइट। तो यहाँ से हम लिखेंगे hence it is a statement. ठीक है, ये क्या होगा, हमारा स्टेटमेंट होगा कि all real number is a complex number is a statement. ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।